तो दोस्तों, मैं आपसे इस वीडियो में BBA air travel management course के बारे में आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ। सबसे पहले मैं आपसे डिस्कस करूँगा कि BBA Air Travel Management का कोर्स आखिर क्या होता है, इसमें किस प्रकार के सब्जेक्ट होते हैं, यह कोर्स कितने वर्ष का कोर्स होता है, इस कोर्स का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है और अंत में दोस्तों मैं आपसे जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूँ कि अगर आप इस कोर्स को पूरा कर लेते हो आपको किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो Educational Words Touch channel. तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपसे BBA Air Travel Management course के बारे में आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। दोस्तों अगर आपने 12th की क्लास को पास कर लिया है और आपको ये जानना है कि 12th की क्लास को पास करने के बाद आखिर कौन-कौन से कोर्सेस होते हैं, तो मैंने उन वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपने इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो कई स्टूडेंट्स का दोस्तों डाउट होता है कि BBA Air Travel Management का कोर्स आखिर क्या होता है। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं कि यह कोर्स एक फुल टाइम ग्रेजुएशन कोर्स है और इस कोर्स को वह स्टूडेंट्स करते हैं जो 12th की क्लास पास कर लेते हैं। बीबीए का मतलब होता है बैचलर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन। तो आप AirTravelManagement Course के माध्यम से आप एविएशन के सेक्टर में आप जॉब पा सकते हो। तो यह एक ऐसा कोर्स है जिसमें आपको एक गुड कम्युनिकेशन स्किल की ज़रूरत होती है। तो इस कोर्स को पूरा करने के बाद आप किसी भी प्राइवेट या पब्लिक एयरलाइन या एयरपोर्ट में आप काम कर सकते हो। अभी आपसे मैं कोर्स ड्यूरेशन के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि BBA Air Travel Management का कोर्स कितने वर्ष का कोर्स होता है। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि यह कोर्स 3 वर्ष का कोर्स होता है और इस कोर्स को आप सेमेस्टर सिस्टम के बेस के ऊपर आप कंप्लीट करते हो, जिसमें आपको 6 सेमेस्टर पूरे करवाए जाते हैं और एक साल में आप 2 सेमेस्टर को पूरा कर लेते हो। अभी आपसे मैं जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि अगर आप इस कोर्स को पूरा कर लेते हो आपको किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। तो दोस्तों आप एयरलाइन मैनेजर बन सकते हो, आप सिस्टम मैनेजर भी आप बन सकते हो, इसके अलावा आप एयरपोर्ट मैनेजर भी आप बन सकते हो। तो जैसा सब आपकी पर्सनल स्किल और नॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको किस सेक्टर में जॉब मिल सकती है। अभी आपसे मैं सब्जेक्ट्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि आप इस कोर्स में किस प्रकार के सब्जेक्ट्स आप स्टडी कर सकते हो। तो इस कोर्स में आप principles of management, hospitality, business economic, computer applications, tourism products and services etcetera subjects आप इस कोर्स के दौरान स्टडी करते हो। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि और भी इस कोर्स में कई सारे सब्जेक्ट्स होते हैं जो आपको इस कोर्स के दौरान करवाए जाते हैं। अभी आपसे मैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और एडमिशन प्रोसेस के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि आप इस कोर्स में किस प्रकार से एडमिशन ले सकते हो। तो सबसे पहले बात करते हैं एलिजिबिलिटी की। इस कोर्स की एलिजिबिलिटी है कि दोस्तों आपको 12th की क्लास आपको पास करनी होगी।
और अगर बात करें एडमिशन प्रोसेस की तो 12th की क्लास को पास करने के बाद दोस्तों आपको एंट्रेंस एग्जाम को क्लियर करना होगा। एंट्रेंस एग्जाम के क्लियर करने के बाद ही आपको कॉलेज में एडमिशन मिल जाएगा। लेकिन अगर आपको एंट्रेंस एग्जाम नहीं देना फिर भी आप अपने 12th के मेरिट के बेस के ऊपर आप कॉलेज में डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हो। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपसे BBA Air Travel Management Course के बारे में आपसे मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया है। मुझे लगता है कि आपका जो डाउट होगा इस कोर्स के रिगार्डिंग वो क्लियर हो चुका होगा। लेकिन फिर भी अगर आपका किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में काफ़ी कोर्सेस के बारे में वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें वहां जाकर भी देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों अभी आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।